ये आपको कैसे मालूम पढ़े हैं पित्र भूके हैं इसका तो बढ़नान हमने पहले कर दिया कि रात्री को जब आप सो सोने के बाद में एक देड़ घंटे बाद अगर आपके नीन खुल जाए एक घंटा देड़ घंटा आप सोलिए उसके बाद जो नीन खुली तो एक आपको प्यास लगे हैं भूक लगने लगे हैं प्यास लगने लगे हैं प्यास लगने लगे हैं प्यास लगने लगे हैं आपको पानी पीना पड़े हैं गवराट और ही पानी पीना पड़े हैं एक दड़ घंटे सोने के बाद अचानक नीन खोले हैं और आपको प्यास किसी भी नदी में, सरोवर में, उंड में, बाउडी में, तलाब में, आप तीर्थ में जाकर जब इस्तनान करते हैं एक काम का नियम बना लो कि अपने हाथ की अंजली में जल लेकर अपने पूरवजों को देना, यासे रहे, भाग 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 प्राप्त करो, तीन व्रक्च पित्रों के तुल्ले हैं, नेमी शानेड की खथा में भी कहा था, तीन ब्रक्च पित्रों के तुल्ने हैं, पहला पीपल, दूसरा बट ब्रक्च, तीसरा बेल पत्र का ब्रक्च, यह पित्रों के तुल्ने हैं। तो एक प्रिक्टिकल जरूर करकर देखना, एक प्रिक्टिकल करने में क्या जाता है, प्रियास करने में क्या कुछ जाता है, प्रिक्टिकल करकर देखना, कि कहीं सीवर वाला मारा जूट तो नहीं बोल रहा है, तो प्रिक्टिकल करने में कुछ नहीं जा, एक नोटा पानी ल इस रात पक्ष चल रहा है पेल पत्री का पेड़ या पीपल का पेड़ या बड़ का पेड़ इन पेड़ के नीचे लिजाकर उस दूद को तोपाहर में सुभा दस बजे से लेकर बारा वजे के पीच में लिजाकर चड़ा जाजी रात्री को फिर ना प्यास लगेगी ना लेगे